हाँ गाइस, स्किबिडी टॉयलेट सुधर चुका है और हम सब लोग मिलके आज पार्टी कर रहे हैं। बस मुझे खाने पीने का इंतजाम करना पड़ेगा, तो यार्ड के नीचे वाले फ्लोर पे जाते हैं और किचन ढूंढते हैं। बट गाइस ये यार्ड रियली बहुत ही बड़ी है, पता नहीं किचन का रास्ता कहाँ से है। अबे ये क्या हो गया, लोग इतना चिल्ला क्यों रहे हैं? पक्का कुछ तो हुआ है, जल्दी से जाके देखते हैं। ओ तेरी स्किबिडी टॉयलेट, इसको क्या हो गया? ये जमीन पे क्यों लेटा हुआ है? क्या ये मर चुका है? इसकी तो सांसें चलना बंद हो चुकी है। गाइस ये मर चुका है, स्किबिडी टॉयलेट मर चुका है। बट किसने मारा होगा इसको? इसकी बॉडी में किसी भी टाइप का निशान तो दिख नहीं रहा है, ना किसी और टाइप की चोट। ये मरा कैसे? पर यहाँ पर काफी सारे लोग हैं और मुझे कुछ लोगों पर तो शक हो रहा है, बट शक करने से कुछ नहीं होगा। मुझे पक्का सबूत ढूंढने होंगे कि आखिर स्किबिडी टॉयलेट को मारा किसने। वो माइकल भी हो सकता है, ट्रेवर भी हो सकता है, या फिर वो हो सकता है speaker man. But speaker man है कहाँ पर? कुछ तो लोचा है, स्पीकर मैन कहीं भी नजर नहीं आ रहा है मुझे। मुझे शायद नीचे जाके चेक करना चाहिए, वो नीचे ही होना चाहिए। तो तुम सब लोग यहीं पर रुको और कोई भी अपनी जगह से नहीं हिलेगा, तब तक मैं स्पीकर मैन को ढूंढ कर यहाँ पर लेकर आता हूँ। अरे वो स्पीकर मैन भाई कहाँ पर है तू? ये वाला रूम तो खाली पड़ा हुआ है, यहाँ तो नहीं दिख रहा वो। भाई स्पीकर मैन यहाँ पर है क्या तू? एक बार इसके बगल वाले रूम में चेक कर लेते हैं। ओके तो यहाँ पर है स्पीकर मैन। बहरा हो गया था क्या? कब से आवाज लगा रहा हूँ। एंड ये बता, पार्टी तो ऊपर चल रही थी, तू नीचे यहाँ पर क्या कर रहा है? सबको तो यही लगता है कि तूने स्किबिडी को मारा है। गाइस जब तक मैं ये पता करता हूँ ये आखिर यहाँ पर कर क्या रहा था, तब तक जो नीचे थम्स अप वाला बटन है उस पर क्लिक कर दो, वीडियो लाइक हो जाएगी। एंड हाँ अभी कर देना वरना बाद में आप भूल जाओगे। और ये मुझे कुछ तो बताना चाह रहा है एंड मैं समझ भी नहीं पा रहा हूँ। अबे कहाँ जा रहा है भाई ये? ठीक से समझा के तो जा। शायद ये मुझे कहीं पर लेके जा रहा है, बट कहाँ? अबे दरवाजा क्यों तोड़ रहा है भाई? अरे गाइस यहाँ पर तो एक रूम है, मुझे नहीं मालूम था कि इस यार्ड के अंदर एक सीक्रेट रूम है। आ, वैसे ये कोई सीक्रेट रूम नहीं है, ये एक सिक्योरिटी रूम है। ओके मैं समझ गया, स्पीकर मैन चाहता है हम इस यार्ड के सी सी टी वी फुटेज को चेक करें और देखें आखिर स्किबिडी टॉयलेट को किसने मारा था। तो गाइस ये है आज सुबह की पार्टी का फुटेज एंड ये तब का फुटेज है जब मैं नीचे जा रहा था खाना लेने के लिए। अब तक तो देख के सब कुछ नॉर्मली लग रहा है। अबे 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 माइकल कहाँ जा रहा है पार्टी को छोड़ के? कुछ तो लोचा है, कैमरे का एंगल चेंज करके देखना पड़ेगा। ये तो सिक्योरिटी रूम की तरफ जा रहा है, पर क्यों माइकल सिक्योरिटी रूम पे क्यों जा रहा है? अबे आगे की फुटेज गायब हो गई। माइकल ने आगे की सारी फुटेज उड़ा दी, तो इसका मतलब माइकल सिक्योरिटी रूम पे आया था फुटेज को डिस्ट्रॉय करने के लिए, ताकि कोई भी ये जान नहीं पाए कि स्किबिडी टॉयलेट को उसने मारा था। अब ये टाइमर क्यों बजने लग गया? ऐसा लग रहा है जैसे कुछ बॉम्ब वगैरह हुआ आसपास। एक सेकेंड, यहाँ नीचे तो एक बॉम्ब लगा हुआ है और टाइमर तो इसी का था। गाइस टाइमर चालू हो चुका है, सिर्फ पैंतालीस सेकंड बचे हमारे पास इस यॉट को खाली करने के लिए। बाकियों को जाकर इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि इस यॉट में बॉम्ब है और उनको फटाफट से यॉट खाली करना पड़ेगा। अरे बाकी सब तो ऑलरेडी भाग चुके हैं एंड माइकल भी भाग चुका है एंड वो इस टाइम किनारे पे पहुंचने ही वाला है। पता नहीं माइकल ने ये क्यों किया यार, बट माइकल को पकड़ने का एक आइडिया मेरे पास। हम इस लाइफ बोट में बैठेंगे एंड जैसे ही वो बॉम्ब ब्लास्ट होगा तो उसकी एक्सप्लोजन की फोर्स काफी होगी हमें सीधा बीच के किनारे पे पहुंचाने के लिए। एंड हाँ, स्पीकर मैन हमारे साथ है एंड वो हमारी मदद करेगा इस इन्वेस्टिगेशन को अंजाम देने के लिए।
क्या बात है, प्लान काम कर रहा है। बस अब सही जगह पर लैंडिंग होनी चाहिए। Come on come on come on. वो भाग रहा वहां पर Michael. Come on come on. भाई साहब क्या पड़ी है इसको। इसी के साथ अपनी ट्रिक काम कर गई। देखो तो माइकल को कैसे बिना पानी की मछली की तरह फड़फड़ा रहा है। ये अब कहीं नहीं जा पाएगा, इसको पूरा सच बताना ही पड़ेगा। बता भी दे भाई माइकल, तूने स्किबिडी को कैसे मारा। गाइस मेरी अभी भी माइकल से बात हुई है और ये बता रहा है कि इसने स्किबिडी को नहीं मारा। मतलब जैसा कि हमने सी सी टी वी फुटेज में देखा था, माइकल सिक्योरिटी रूम में गया तो था और उसने फुटेज को डिस्ट्रॉय भी किया, बट इसका ये मतलब नहीं कि उसने स्किबिडी टॉयलेट को मारा है। एक्चुअल में उस पार्टी में माइकल एक स्टंट करने का ट्राई कर रहा था, बट वो स्टंट करने में माइकल बुरी तरह से फेल हो गया था। वो चाहता नहीं था कोई भी उसके खराब स्टंट करते हुए फुटेज को देखे, इसलिए उसने सी सी टी वी फुटेज को डिस्ट्रॉय कर दिया। वैसे उस टाइम माइकल ने वहां पर जिमी और पहलवान लेडी को भी देखा था, बट पता नहीं वो वहां पर क्या डिस्कस कर रहे थे कि उनका ध्यान माइकल पे गया ही नहीं। कुछ तो गड़बड़ है, क्योंकि अब पूरा शक जिमी और पहलवान लेडी पर है। तो हमें अब जाकर उन दोनों से पूछताछ करनी पड़ेगी। पहले जाते हैं जिमी के पास और वो इस टाइम अपने स्कूल में होगा। हाँ, तब तक माइकल को थोड़ी मेहनत करने देते हैं। गाइस इस टाइम हम लोग जिमी के स्कूल के पास में हैं एंड वो देखो वो जा रहा जिमी स्कूल के अंदर। जिमी तो चला गया स्कूल के अंदर, बट स्कूल का हेडमास्टर वहीं स्कूल के गेट पे खड़ा हुआ है। उसको देख के लगता नहीं कि वो हम लोगों को स्कूल के अंदर जाने देगा, फिर भी ट्राई कर लेते हैं। तो हेलो हेडमास्टर, मुझे जिमी से कुछ सवाल जवाब करने हैं, तो प्लीज थोड़ा साइड दोगे? अबे हेडमास्टर तो पागल हो गया है, बदतमीज कहीं का, मुझे मारना शुरू कर दिया इसने तो। बड़ी मुश्किल से जान बची है। गाइस वो हेडमास्टर तो वहां से चला गया, बट उसने दो गार्ड्स स्कूल के गेट पे खड़े कर दिए हैं। पहले ही स्कूल में एंट्री लेना इतना मुश्किल हो रहा था एंड अब तो ये नामुमकिन सा लग रहा है, बट कोई तो तरीका ढूंढना पड़ेगा। अबे स्पीकर मैन कहाँ से आ गया और ये कर क्या रहा है? अरे गाइस स्पीकर मैन ने अपना स्पीकर बजा दिया है और नाचना शुरू कर दिया। देखो गार्ड्स का ध्यान उसने अपनी तरफ कर लिया है और वो अब उसी की तरफ जा रहे हैं। क्या दिमाग चलाया स्पीकर मैन ने। स्कूल का गेट खाली हो चुका है, इससे पहले कोई आए फटाफट से स्कूल में एंट्री मारते हैं। ओके गाइस हम लोग स्कूल के अंदर आ चुके हैं। अब हम लोगों को जिमी को ढूंढना है। ये फ्लोर काफी खाली खाली सा लग रहा है। क्या आप कैंटीन में होगा? नहीं, कैंटीन तो खाली पड़ी है। टॉयलेट में चेक करते हैं। जिमी टॉयलेट पे भी नहीं है यार, पता नहीं कहाँ चला गया जिमी। कहीं इसको मालूम तो नहीं पड़ गया हम लोग उसका पीछा कर रहे हैं। ऊपर वाले फ्लोर पे चलते हैं। जिमी यहाँ पर भी नहीं है यार। ओ तो यहाँ पर है Jimmy. Sorry headmaster, but Jimmy को मेरे साथ चलना पड़ेगा, मुझे उससे कुछ सवाल जवाब करने हैं। हेडमास्टर ये क्या कर रहे हो? किसको लगा रहे हो फोन? गाइस हेडमास्टर तो पुलिस को बुला रहे हैं। अबे गाइस पुलिस आ भी चुकी है। गाइस हेडमास्टर ने पुलिस को बुला लिया है एंड पुलिस ने पूरे स्कूल को घेर लिया है। अब यहाँ से बच के कैसे निकलेंगे हम लोग? ओह मैं भूल कैसे गया, स्पीकर मैन तो अपनी टीम में है जिसके पास है बहुत सारी स्पेशल पावर, तो इनके बचने का कोई भी चांस नहीं है।
चलो स्पीकर मैन ने सब कुछ संभाल लिया है, हम लोग भी जल्दी से कार में बैठते हैं और यहाँ से निकलते हैं। मुझे जिमी से बहुत कुछ पूछना है। अबे जिमी ऐसे लटक के जाएगा क्या? चुपचाप मेरी बगल वाली सीट पर आके बैठ जा। हाँ तो बता अब तूने स्किबिडी को क्यों मारा और कैसे मारा? गाइस जब तक मैं इसे पूछताछ करता हूँ तब तक जो भी लोग चैनल पर नए हैं वो नीचे लाल वाले सब्सक्राइब वाले बटन को दबा दें। एक्चुअल में स्किबिडी का मर्डर होने से ठीक पहले जिमी और पहलवान लेडी आपस में कुछ डिस्कस कर रहे थे एंड उस टाइम वो दोनों ही स्किबिडी टॉयलेट से काफी दूर थे, तो भला इतनी दूर से वो स्किबिडी टॉयलेट को कैसे मार सकते हैं। बट उस टाइम जिमी ने ट्रेवर को स्किबिडी के सबसे पास देखा था, ऐसा लग रहा था जैसे ट्रेवर को छुपा रहा है। तो गाइस अब शक की सुई ट्रेवर के ऊपर है, हो सकता है ट्रेवर ने स्किबिडी टॉयलेट को मारा हो, तो इसका पता लगाना पड़ेगा। अरे टीवी मैन कहाँ से आ गया? इसने हमें मारना शुरू कर दिया। अरे भाई साहब क्या पटका है, पूरी गाड़ी पलट दी टीवी मैन ने तो। ये बहुत ही गुस्से में लग रहा है, कुछ भी कर सकता है ये तो। अच्छा करो जो फाइट ही करनी है तो ठीक है, आ जा अब तू। हैं ट्रेवर? ट्रेवर कहाँ से आ गया अब? ये शायद टीवी मैन को रोक रहा है। हाँ गाइस ट्रेवर को देखो, ट्रेवर टीवी मैन को रोक रहा है फाइट करने से। बट क्यों भाई, कोई बताएगा यहाँ पर चल क्या रहा है? गाइस ट्रेवर से मेरी बात हो चुकी है और उसने मुझे अपनी पूरी स्टोरी समझा दी है। एक्चुअल में उस पार्टी के टाइम ट्रेवर इसलिए अजीब सा बिहेव कर रहा था क्योंकि उसने हमारे पीठ पीछे टीवी मैन से फ्रेंडशिप कर ली थी ताकि फ्यूचर में टीवी मैन किसी को भी तंग ना करे। और बेचारा अब रो भी रहा है। बस कर मेरे भाई, इतनी छोटी सी तो बात है, तूने कुछ भी गलत नहीं किया, इवन तू तो अच्छा कर रहा था, हम लोगों ने बेफालतू में तेरे पर शक किया। बट गाइस ट्रेवर ने मुझे भी बताया उसे पहलवान लेडी पर शक है क्योंकि जब स्किबिडी अपने स्किबिडी सॉन्ग पर डांस कर रहा था तब पता नहीं क्यों पहलवान लेडी को इरिटेशन होने लग गई और वो गुस्से में वहां से चली गई। जो भी है गाइस अब पूरा शक पहलवान लेडी के ऊपर है। हो सकता है उसने ही मारा उसकी स्किबिडी को, बट पहलवान लेडी सिटी के दूसरे कोने में रहती है, वहां तक पहुंचने के तो पूरी शाम लग जाएगी। एक सेकेंड, शायद टीवी मैन हमारी मदद कर सकता है। टीवी मैन हमें टेलीपोर्ट कर सकता है डायरेक्टली पहलवान लेडी के घर के टीवी पे। देखते हैं भाई तेरी टेक्नोलॉजी काम करती है भी कि नहीं। अरे ओए, शायद हम लोग टेलीपोर्ट हो चुके हैं, वो भी सीधा पहलवान लेडी के घर पे। इसका मतलब टीवी मैन की टेलीपोर्टेशन वाली टेक्नोलॉजी काम करती है। अरे वो भाग रही वो पहलवान लेडी, उसने हमें देख लिया शायद, हमें देखते हुए उसने भागना शुरू कर दिया, तो उसका पीछा करना पड़ेगा। बात तो कर ले पहलवान। अरे यार वो तो अपनी बाइक लेकर भाग गई, कैसे पकड़े उसे अब? आसपास कोई व्हीकल भी नहीं है। इसका मतलब इन सबके पीछे पहलवान लेडी थी, उसने ही मारा था स्किबिडी को, बट फिलहाल वो हमारे हाथों से निकल चुकी है। काश टीवी मैन ने स्पीकर मैन को भी यहाँ पर टेलीपोर्ट कर दिया होता। ओ भाई साहब, स्पीकर मैन भी यहाँ पर आ चुका है और उसने ताबड़तोड़ पहलवान लेडी पे अटैक करना शुरू कर दिया है। अब तो वो नहीं बच पाएगी, स्पीकर मैन के पास पावर ही इतनी है। भाई साहब स्पीकर मैन ने कर दिखाया, उसने रोक लिया पहलवान लेडी को। बहुत बढ़िया स्पीकर मैन एंड पहलवान लेडी। अब तो सच बोलते यार, बता तूने कैसे मारा स्किबिडी को? गाइस पहलवान लेडी ने मुझे सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है और इसके अकॉर्डिंग उस दिन पार्टी में जिमी और ये दोनों बहस कर रहे थे आपस में, क्योंकि जिमी बिना इनविटेशन के पार्टी में आ गया था, किसी ने भी उसको पार्टी में इनवाइट नहीं किया था। और जब पहलवान लेडी ने उसको वहां से जाने के लिए बोला, वो उल्टा उससे बहस करने लग गया था, इसलिए पहलवान लेडी वहां से गुस्से में चली गई थी।
बट गाइस प्रॉब्लम पता है क्या है, मुझे ये नहीं मालूम पहलवान लेडी सच बोल रही है या फिर झूठ। तो ये पता लगाने के लिए मुझे उस यॉट को ढूंढना पड़ेगा जिसमें हमने पार्टी की थी। तो तुम सब लोग मुझे बीच के किनारे पे मिलना, मैं चलता हूँ यॉट को ढूंढने के लिए। हाँ गाइस, वो यॉट इस टाइम समुद्र के कहीं बहुत ही नीचे होगी, तो हमें डीप सी डाइव करके बहुत नीचे जाना पड़ेगा। इस टाइम मैं बहुत ही गहरा आ चुका हूँ एंड यॉट भी यहीं कहीं आसपास डूबी होगी। ओ भाई साहब, ये तो स्किबिडी का भूत है। यहाँ पर तो स्किबिडी की आत्मा भटक रही है। इसका मतलब वो यॉट भी यहीं आसपास होनी चाहिए। बेचारा स्किबिडी, तो टेंशन मत ले, तेरे को इंसाफ पक्का मिलेगा। गाइस वो रही यॉट फाइनली मिल गई हमें। क्या हाल हो गया इसका, सब कुछ बिखरा बिखरा सा है। इस सब के बीच में मुझे वो सबूत ढूंढना है जिससे मुझे मालूम पड़ जाए कि उस पार्टी में कौन कौन इन्वाइटेड था और क्या जिम्मी को पार्टी इन्विटेशन मिला था कि नहीं। ये कंफर्म करने के लिए मुझे पार्टी लिस्ट जैसा कुछ चाहिए, तब बात बन जाएगी हमारी। जब तक गाइस मैं सबूत ढूंढता हूँ तब तक आप एक छोटा सा काम कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और नए लोग चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो वो भी अच्छा है। अरे गाइस मिल गई पार्टी लिस्ट, मिल गई मुझे। इसमें उन सभी लोगों के नाम है जिनको पार्टी में बुलाया गया था। तो मैं वापस से आ चुका हूँ बीच के किनारे पे और जैसा कि बात हुई थी यहाँ पर वो सभी लोग पहुंच चुके हैं जिन पर हमें शक था। बस कुछ ही देर में ये राज खुल जाएगा, आखिर स्किबिडी को मारा किसने था। मेरे हाथ में पार्टी लिस्ट लग चुकी है एंड मैं जानता हूँ पार्टी में कौन कौन इन्वाइटेड था। जैसा कि आपको पता है हम लोग यॉट में पार्टी कर रहे थे क्योंकि स्किबिडी टॉयलेट सुधर चुका था। पार्टी लिस्ट में तुम में से सिर्फ चार लोग ही इन्वाइटेड थे और जो बंदा इन्वाइटेड नहीं था वो था जिमी। हाँ गाइस, वो जिमी था जिसको पार्टी में इन्वाइट नहीं किया गया था। इसलिए तो पहलवान लेडी और जिमी के बीच में बहस हो रही थी। जिमी बिल्कुल भी खुश नहीं था कि स्किबिडी टॉयलेट सुधर चुका है, इसलिए उसने एक पर्सनल स्किबिडी स्नाइपर को हायर किया था उसे शूट करके मरवाने के लिए। By the way, Skibidi sniper ने एक पॉइजनस डार्ट गन से स्किबिडी को शूट किया था और उस डार्ट को जिमी ने बड़ी होशियारी से स्किबिडी की बॉडी से बाहर निकाल लिया था। इसलिए तो हम लोगों को स्किबिडी की बॉडी पर कोई भी गोली या फिर डार्ट नहीं मिला। तो इसका मतलब स्किबिडी को जहर देके मारा गया था। हाँ, इन सब के पीछे जिमी था और ये सुनने के बाद पता नहीं स्पीकर मैन जिमी का क्या हाल करेगा। तो गाइस अगर आपको ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस चाहिए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी। comment करके ये भी बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी। ओके नाइस वाओ या ओपी। मैं मिलूंगा आपसे बहुत ही जल्द ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग नई वीडियो के साथ। तब तक टेक केयर एंड बाय।